तो अभी मॉर्निंग के जो है साड़े चार हो गए है और इतने जल्दी पर वैसे उठती नहीं हूं लेकिन चार बज़े के आस-पस मेरी नीद कुल गए थी और फिर उसकी बाद फिर नीद नहीं आ रही है तो फिर मैंने कहा लेटे-लेटे कोई फाइदा तो है नी जब नहीं नहीं हारी है तो या काम करती हो कि जल्दी से उठ जाती हूं और जो भी झोटे-मुटे काम है उन्हैं कर लेती हैं फिर भी आगर मतलब अगर दिन में टाइम लगशननागा तो फिर दिन्में सो जाँंगी मतलब ज़ली से जोगी सारे काम है उने करने के बाद दब द Sophी दम उन्हें करते हैं और उसके बाद यहां पर मैं हलका सा पानी गुनगुना करने लगी हूँ तो मॉनिंग में या तो मैं थोड़ा सा पानी होता है गुनगुना वो ले लेती हूँ या फिर मैं चाई ले लेती हूँ और जादा तर मैं चाई ही पीती हूँ लेकिन कभी कभी जो गुनगुना पानी होता है वो पिलेती हूँ, मुझे खाली पेट पानी पीना अच्छा नहीं लगता है, बहुत से लोगों की आदत होती है कि जो लोग होते हैं वो खाली पेट पानी नहीं पी पाते हैं, तो मुझे भी खाली पेट पानी नहीं पिया जा जो भी हमेरा हाथ मूव अगेरा था वो मैंने यहाँ पर धो लिया है और मैं आ गई हूँ फिर से कीचन में और यहाँ पर मैं चाई बनाने लगी हूँ तो चाई यहाँ पर मैं बना लूँगी और मुझे सिंपल चाई मतलब जो एक किसी को होती ना कड़क चाई पसंद होती है तो इस तरह की कड़क चाई मुझे पसंद नहीं है एकदम माइल्ड सी चाई पीना मुझे अच्छा लगता है और बहुत से लोगों को होता है कि एकदम कड़ी चाई पीना अच्छा लगता है तो मुझे जादा कड़ी चाई या मतलब जादा पकी वी चाई वो भी जादा अच्छी नहीं लगती है और हाँ जादा कम भी नहीं पकने चाई लेकिन एक जो माइल्ड सा फ्लेवर आता है उस फ्लेवर की चाई पीना मुझे बहुत अच्छा लगता है तो जो चाई है वो भी हाँ पर रेडी हो चुकी है और साथी में मैंने जो थे अपने काम भी कर ले थे तो काफी देर बाद मैं फिर आप से मिल रही हूँ तो मसीन कल संडे है संडे को ही लगाऊंगी और साथ सफाई वगेरा हो चुकी है अब मुझे करनी है फोजा जोट मुझे लगानी है तो बस उसकी ही तैयारी यहाँ पर मैं कर रही हूँ और उसके बाद जो भी ब्रेक फास्ट है उसको मैं फिर मतलब बनाऊंगी ज्यादा कुछ नहीं सिंपल सा ही रहता है मेरा ब्रेक फास्ट होगे रहता है तो यहाँ पर मैं सिंपल सा जो दाल रोटी होती है वो बना रही हूँ और फिर जो मंदर के बरतन थे उन्हें मैं कीचन में ले आई हूँ तो जो मंदर के बरतन होते हैं उन्हें यहाँ पर कीचन में ही मैं साफ करती हूँ क्योंकि जैसा कि आपको आपने देखा था लास्ट व्लॉग में कि पूरा जो रात मैं मैं कीचन को क्लीन करके सोती हूँ तो सिंक वागरा सब कुछ साफ रहता है तो यहीं पर ही जो है मौनिंग में मैं फिर जो मंदिर के बरतन होते हैं उनको भी क्लीन कर लेती हूँ तो जो यह लिक्विड जैल रहता है उससे इनको मैं यहाँ पर साफ कर लूँगी और जो मंदिर के बरतन दोने वाला स्पंज रहता है वो भी अलग रहता है तो बस यहाँ पर जो है मंदिर के बरतन मैं क्लीन करने लगी हूँ और फिर उसके बाद आ गई हूँ यहाँ पर मंदिर मैं और जो भी मंदिर के बरतन थे उनको एक साफ टाउल से साफ कपड़े से यहाँ पर पोच के अच्छे से जो मंदिर है वो साफ कर लूँगी और उसके बाद जो कच्छवा होता है ना कच्छवा मैंने मंदिर पर रखा हुआ है तो उसकी जो प्लेट है उस पर मैं यहाँ पर पानी डालने लगी हूँ तोट टॉइस तो उसकी जो प्लेट होती है उस पर यहाँ पर पानी फिल करने में लगी हूँ मैं और जो पिठिया है पिठिया टीका जिसे बोलते हैं तो यहाँ पर इसको मैं घोल लूँगी पहले और बस उसके बाद जो है दिया वगेरा लगा लूँगी दिया जला लूँगी और जोत लगा लूँगी और उसके बाद जो भी मंदिर के देवी देपता हैं उनको टीका कर लूँगी और हमारे ट्रडिशन में क्या होता है कि जो मंदिर के देवी देपता होते हैं या किसी को भी टीका लगाना होता है तो पहले हम खुद को टीका लगाते हैं तो बस यहीं पर मैं ath invade को टीका लगाने लगी हूँ तो mirror तो है यहाँ पर मंदिर पे लेकिन जो मन्दिर का नीचे ड्रॉर होता है न उसपे था और काफी सारा उसपे समान था तो मैंने सोचा कहा में मिरर निकालू तो सामने से कैमरा लगा वा था बस उस को देखकर यहाँ पर मैंने टीका लगा लिया है और उसके बाद जो भी मन्दिर में सारे देवी देपते हैं उनको भी मैं टीका लगा लूँगी और फूल वगेरा चड़ा लूँगी और फिर उसके बाद बस यहाँ पर आरती करने लगी हूँ मैं बार प्रे नहें लगेरा में लूँ प्रूरा लुचारे से नहाँ बारती करने लाँ करने लाँ बारती हैं लाँ पन्शो बारती हैं बारती है लाँ गुद मॉर्निंग ये टास्क भी बहुत इंपोर्टेंट होता है क्योंकि मैंने बताया था जैसे कि अगर मैं हातों आज जब मेरे हलके से गिले बाल है तब ही मैं कंगी ना करूँ तो इनकी हाला तो बहुत ही बुरी हो जाती है तो बस यहाँ पर बालो को कॉम करने के बाद बालो को टाई कर लेंगे अगर बालो को आई कर लेंगे और बस फिर उसके बाद फिर से आ गई हूँ मैं कीचन में और दाल को बॉइल करने के लिए मैंने रख लिया था तो बस वही मैं चेक करने लगी हूँ कि जो दाल है वो बॉइल हुई है किनी अच्छी से तो मैंने तीन ही सीटी लगाई थी तो तीन सीटी में जो चना डाल थी वो अच्छी तरह से गली नहीं थी तो दुबारा से फिर से मैं जो डाल को है वो सीटी लगा लूँगी दो सीटी मैंने फिर लगा ली थी और साथ ही साथ जो मसाला है उसको भी मैं प्रिपेर कर लूँगी तो डेली कुगिंग में जो सारी चीजे होती है वो मैं हाथों हाथी करती हूँ तो जैसे कि यहाँ पर मैंने जो तेल है वो स्मोक करने के लिए मैंने रख दिया है तो जितनी देर में जो तेल है वो स्मोक हो रहा है तो उतनी देर में यहाँ पर जो प्याँज है वो मैं काट लूँगी और जितनी देर में प्याँज कटेगा उतनी देर में जो ऑईल है वो भी अच्छी तरह से स्मोक हो जाएगा और उसके बाद जीरा हेंग और प्याँज तो इतने देर में जो टमाटर है उसको भी में कट कर लोगी और साथी साथ बीच में जो प्याज उसको भी चलाते रहेंगे जिससे की जो प्याज वो जलेगा नहीं तो बस डेली कुकिंग में तो जो यह सारी चीजे होती है वो हातों हाती करती हूं लेकिन कोई वीडियो और जितनी देर में जो मसाला है वो बनके तेयार हो रहा है तो उतनी साथी साथ में जो यहाँ पर जो खीरा है उसको भी मैंने कट कर लिया है और जो मसाला है वो भी एक दम यहाँ पर बनके रेडि हो चुका है तो जो डाल है वो भी अच्छी तरह से बॉइल हो चुकी है त कुछ देर के लिए चार से पांच मिनट के लिए जो डाल है मसाले के साथ मैं पका लूँगी और लास्ट मैं इसे गानिश कर लूँगी हरे धने के साथ मैं और हमारी जो डाल है वो बनकी यहां पर रेडी हो चुकी है तो डाल को ढखके छोड़ दिया है मैंने और उतने में जो पांसुल था पांसुल भी उठ गया था तो बस उसके बाद यहां पर मैं फिर से आ गई हूँ बैड रूम में और जो संडे होता है ज्यादा तर संडे के दिन मसीन मैं लगाती हूँ तो उस दिन जो बैड स्रीट यहां पर जो बैड सीट है उसको भी मैं चेंज करने लगी हूँ तो बैड सीट यहां पर मैंने चेंज कर ली थी और साथी में जो पिल्लो कवर है उनको भी मैं चेंज कर लूँगी तो जो भी बैड सीट की पिल्लो कवर है उनको मैं इस पे डाल लूँगी पिल्लो पे I don't wanna leave your side, no में आपको दिखाते हूँ और आप मेरी हालत देख सकते हैं तो सुपे से करते करते साड़े चार से दस बच गया है और थोड़ी भी देर के लिए मैं बैठी लिए हूँ इस टाइम पे तो बस ब्रिक फास्ट हो गया है पांसुल पर उड़ी गया है थोड़े इसके जो बीच के काम होते हैं वो भी थोड़े बहुत वो भी हो गए है और अब लग रही है बहुत जोर की भूग तो सबसे पहले म इसको नहलाओंगी और फिर इसको ब्रिक फास्ट भी करवाओंगी चाहिए कितने ही जल्दी और जाओ टाइम उतलाई होता है और मुसके से दो या तीन घंटा मैं सोई हूँ और मुझे अब नीद भी आने लगी है अब मेरी आखे देख सकती देख सकते हैं तो और बस यहा कर लोंगी और फिर चलेंगे पांसल को नहलाने के लिए और ब्रेक फास्ट करने के बाद फिर से आगी हूँ मैं कीचन में और कीचन को पहले मैं अच्छी तरह से क्लीन कर लोंगी मैं और कीचन क्लीन करने के बाद बस यहां पर जो है इसको भी नहला दिया है और नहलाने के बाद फिर इसको भी ब्रेक फास्ट में करा लोंगी तो बस यहां ऑल्मोस्ट जो मॉनिंग का मेरा रूटीन है या काम है वो कम्प्लीट हो जाता है और देन उसके बाद मैं करूंगी थोड़ा सा आराम क्योंकि इ झालो है यहां ऊज़ा और दो आराम करे खास्टा ओंगी अ रारम के दो एच्टाब को ब्सक्ता यहां मां करेक हुआ है और यहां है और दे बाहां है यहां कर दोbor कि अ wanna यहां है यहां है 9